गुड मॉर्निंग गाइज, आज है तेरह जनवरी और तेरह जनवरी के The Hindu article में आप सबका स्वागत है। गाइज वीडियो को शुरू करने से पहले आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, आई होप आप लोग कर दोगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है डिस्पेंसेशन। इसका मतलब क्या होता है? छूट या फिर एग्जम्पशन को कहा जाता है डिस्पेंसेशन। जो किसी प्रकार की आपको रिलीफ मिलती है या रिलैक्सेशन को कहा जाता है डिस्पेंसेशन। इसका एक और मीनिंग भी होता है डिस्ट्रीब्यूट करना, तो डिस्ट्रीब्यूशन भी इसका एक सिनोनिम है, ठीक है। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये क्या कर रहा है, रुपए बांट रहा है, या असाइनमेंट या एलोकेशन कर, करना, ठीक है, ये होता है डिस्पेंसेशन। इसके दो मीनिंग है, बांटना और किसी प्रकार की छूट। इम्यूनिटी, एक्सेप्शन, प्रिविलेज, ये इसके सिनोनिम है। प्रिविलेज मतलब क्या होता है, जो किसी का विशेषाधिकार होता है, जैसे कि वीआईपी लोग हैं, ठीक है, उनका कुछ जगह आम लोग नहीं जा सकते, सिर्फ बड़े जो जो वीआईपी लोग हैं वही जा सकते हैं। तो ये क्या है, उनके लिए एक छूट दी गई होती है, विशेषाधिकार है उनका, ठीक है, ये होता है। एक्सेप्शन, ये भी छूट होता है, इसका एक और मीनिंग भी होता है अपवाद, ठीक है, तो ये भी है। इम्यूनिटी, आ, किसी को इम्यूनिटी देना, किसी को छूट देना, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। रिप्रीव, रेमिशन, ये भी इसके सिनोनिम है। रेमिशन मतलब छूट, माफ़ी या फिर क्षमा करना किसी को। रिप्रीव, ये भी क्या होता है, किसी को क्षमा करना या फिर किसी क्रिमिनल को सज़ा मिलने वाली है, दंड मिलने वाला है, उसमें जो निलंबन होता है, तो दंड विराम या दंड निलंबन को निलंबन को कहा जाता है रिप्रीव, ठीक है। किसी को उम्र कैद की सज़ा है उसको कम किया जा रहा है, ठीक है, इस टाइप का सेंस देता है। लाइसेंस हो गया, ये भी इसका एक सिनोनिम है। antonyms क्या है इसका, रिस्ट्रिक्शन, इंजंक्शन, प्रोहिबिशन, ये इसके antonyms है। प्रोहिबिशन किसी पर रोक लगना, ठीक है, आप उसको छूट नहीं दे रहे हो, क्या कर रहे हो, उसको रोक रहे हो, ठीक है ना, उसको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हो, किसी प्रकार की कोई छूट नहीं है, प्रोहिबिट किया गया है। या फिर इंजंक्शन, इंजंक्शन में से भी क्या होता है, किसी को आ, आदेश देना या फिर इन्फोर्समेंट करना। इन्फोर्स क्या होता है, सपोज गवर्नमेंट की तरफ से कोई रूल आया है, ठीक है, अब उसको क्या है, लागू करना है, तो ये होता है इंजंक्शन, मतलब कोई आदेश है, जो सरकारी आदेश होता है कि भाई करो इसको, इसको फांसी देनी है तो फांसी दो, ठीक है ना, तो इंजंक्शन मतलब जो आदेश है जिसको पालन करना है। रिस्ट्रिक्शन, किसी को रिस्ट्रिक्ट करना, आगे बढ़ने से रोकना, तो ये इसके antonyms है, कोई छूट नहीं है। एग्जाम्पल है इसका, although she was too young she was given special dispensation to sing. हालांकि वह बहुत छोटी थी फिर भी उसे गाने की विशेष छूट दी गई, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है।
अगला वर्ड है राइचस। इसका मतलब होता है न्यायपरायण या फिर गुड को कहा जाता है राइचस, जो ईमानदार है, नेक है, सदाचारी है, ये होता है, या फिर जो सच्चा है उसे कहा जाता है राइचस। मॉरली अपराइट को कहा जाता है राइचस। विदाउट गिल्टी और सिन, जो बिल्कुल जिसके अंदर कोई पाप है, निष्पाप इंसान है, ठीक है। वर्चुअस, अपराइट, फेयर, ये इसके सिनोनिम है। फेयर मतलब जो सच्चा है, ठीक है। अपराइट है, अपराइट में क्या होता है, सच्चे को कहा जाता है, या सीधा ईमानदार, तो वर्चुअस गुणी को कहा जाता है, तो ये इसके सिनोनिम है। लॉ अबाइडिंग, जो लॉ को मानता है, ठीक है, कानून को मानता है। ब्लेमलेस है, किसी प्रकार का कोई ब्लेम नहीं है, ठीक है। प्योर है, एथिकल पर्सन है, मॉरल है, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। जैसे कि अ राइचस जजमेंट, जज ने कैसा जजमेंट दिया, he gave a righteous judgement, उसने बिल्कुल न्यायपरायण या फिर एक ऑनेस्ट जजमेंट दिया, ठीक है। antonyms इसका improper, indecent, wicked, unjust, unseemly, sinful, ये इसके antonyms है। सिनफुल मतलब जो पापी है, अनसीमली अनुचित या फिर अशोभनीय है जो, ठीक है, वो होता है अनसीमली या अशिष्ट। अनजस्ट, ये भी क्या होता है, जस्ट मतलब क्या होता है, जो सच्चा है या फिर न्यायपरायण है, और अनजस्ट जो कैसा है, आ, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, अनुचित है, ठीक है। विक्ड, ये क्या होता है, क्रूअल इंसान को कहा जाता है, या फिर जो बेकार इंसान है, विक्ड नेचर का है, गंदी नेचर का है। इंडिसेंट, ये क्या होता है, अनुचित, अशोभनीय, ठीक है। अश्लीलता या भद्रता, ये होता है इंडिसेंट, इम्प्रॉपर, तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल है इसका, he concluded that it was impossible to find one righteous man. उसने निष्कर्ष निकाला कि ये इम्पॉसिबल था एक न्यायपरायण इंसान को ढूंढना या एक सच्चे इंसान को ढूंढना, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है प्रोडिजियस, इसका मतलब होता है बहुत बड़ा या फिर इनॉर्मस को कहा जाता है प्रोडिजियस, जो बहुत बड़ा है, मॉन्स्ट्रस टाइप का है, ठीक है, जैसे कि खली है, ये कैसा है, बहुत बड़ा है, इनॉर्मस है। ह्यूज, कोलोसल, बेहिमत, ये इसके सिनोनिम है, इनका मतलब ही जो बहुत बड़ा है, ठीक है। जाइगेंटिक है, जो क्या है, वो बहुत विशाल है, ये होता है जाइगेंटिक। एलिफेंटाइन है, एलिफेंट मतलब हाथी, एलिफेंटाइन जो बहुत विशाल है, ठीक है। माउंटेनियस है, वास्ट, वी ए एस टी, और जियांट, ये इसके सिनोनिम है। और क्या होता है, मॉन्स्ट्रस हो गया, ह्यूज, इमेंस, ये सारे इसके सिनोनिम है। गार्गेंचुअन हो गया, G A R G A N T U A N, gargantuan, तो ये भी इसका एक सिनोनिम है। antonyms क्या होगा इसका, जो स्मॉल है, टाइनी है, नेग्लिजिबल, ठीक है, तो ये इसके antonyms है। टाइनी मतलब जो बहुत छोटा है। एग्जाम्पल इसका, the stove consumed a prodigious amount of fuel, चूल्हे में भारी मात्रा में ईंधन की खपत होती थी या बहुत बड़ी मात्रा में इंजन की या ईंधन की खपत होती थी, तो ये इसका एग्जाम्पल है।
तो गाइस अगला वर्ड है स्टिग्माटाइज। इसका मतलब होता है गाली देना या कंडेम करने को कहा जाता है स्टिग्माटाइज। किसी को नीचा दिखाना, किसी पर अंगुली उठाना, किसी को डिफेम करना, डिनाउंस करना, यह होता है स्टिग्माटाइज। डिनाउंस, ब्रांड, लेबल, ये इसके सिनोनिम है। हाँ, डिनाउंस मतलब किसी को नीचा दिखाना, ब्रांड मतलब क्या होता है, किसी प्रकार का जो क्या होता है, छाप होती है, ब्रांड होता है, आपने नाम सुना होगा। और दूसरा मीनिंग क्या है इसका, किसी पर दाग लगाना, ठीक है ना, किसी पर अंगुली उठाना, लेबल लगाना, किसी पर दाग लगाना, ठीक है, मतलब किसी की इमेज है उसे टार्निश करना, तो ये होता है stigmatise. Cast a slur upon होता है, एक अच्छी ईडियम है ये, तो ये भी आप ध्यान रखना। किसी को डिस्क्रेडिट करना, पिलरी, ये भी इसका एक सिनोनिम है। पिलरी वैसे क्या होता है, निंदा करना होता है, ठीक है, आ, किसी को सार्वजनिक रूप से किसी को दंडित करना या किसी की निंदा करना सार्वजनिक रूप से, ठीक है, तो ये इसका सिनोनिम है। antonyms क्या है इसका, किसी को यूलोजाइज करना, तारीफ करना किसी की, एस्टीम करना, सम्मान करना या तारीफ करना, अक्लेम, ये भी क्या होता है, तारीफ करना, ठीक है, तो ये इसके सिनोनिम है। एक्सटॉल होता है, ये भी इसका एक सिनोनिम है, इसका मतलब ही तारीफ करना होता है। एग्जाम्पल है इसका, he was stigmatized in fashion by the people. Fashion के मामले में या फिर फैशन के लिए लोगों ने उसको काफ़ी कलंकित कर दिया था या उसे काफ़ी कंडेम किया, डिफेम किया, गाली दी, ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल है। अगला वर्ड है यूलुलेट। इसका मतलब होता है विलाप करना या फिर क्राई को कहा जाता है यूलुलेट। किसी प्रकार का शोर मचाना, ठीक है, धूम मचाना, विलाप करना, वेल, हाउल, येल, योल, ये इसके सिनोनिम है। बहुत अच्छे सिनोनिम है इसके, लर्न करने के लिए भी इजी है, एक के साथ लर्न करना, ठीक है। इन सब का मतलब क्या होता है, रोना, चिल्लाना, किसी बात पर हाँ, हंगामा मचाना, ठीक है, ये इस टाइप के सेंस देता है। इस तरीके से हम इसे यूज कर सकते हैं। स्कॉल होता है, ये भी आप ध्यान रखना, इसका मतलब क्या होता है, विलाप करना, रोना, ठीक है, चीखना, इस टाइप का सेंस देता है। येल, योल, हाउल, वेल, ठीक है, तीनों। तो ये है। antonyms क्या है इसका, क्वाइट करना, लाफ, चीयर, ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, when he came to know his uncle has died he started ululating. जब उसे पता लगा कि उसके जो अंकल हैं वो मर चुके हैं, तो वो जो है आ, उसने जो है चिल्लाना शुरू कर दिया या फिर विलाप करना शुरू कर दिया, ठीक है, तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है कॉन्ट्रावीन। इसका मतलब क्या होता है, उल्लंघन करना या फिर गो अगेंस्ट को कहा जाता है कॉन्ट्रावीन। मतलब किसी चीज़ का उल्लंघन करना, वायलेट करना या फिर डिसओबे करना, कानून हो या फिर किसी की बात हो उसके विरुद्ध जाना, या फिर गेन से करना, गेन से मतलब विरोध करना, ठीक है, तो इस टाइप का सेंस देता है कॉन्ट्रावीन।
Antonyms ये सिनोनिम है इसके। ब्रीच, इन्फ्रिंज, ट्रांसग्रेस ये इसके सिनोनिम है। ट्रांसग्रेस में भी क्या होता है? उल्लंघन करना या फिर अतिक्रमण करना। इन्फ्रिंज उल्लंघन करना, ब्रीच करना, तोड़ना, कानून को तोड़ना या फिर उल्लंघन करना। एनक्रोच करना, एनक्रोच में भी क्या होता है? उल्लंघन करना या फिर अनाधिकार कब्जा करना, ठीक है। तो ये इसके सिनोनिम है। antonyms क्या है इसका? फॉलोड, ऑब्जर्व्ड, ओबे करना, कंप्लाइड करना, कंप्लाइड मतलब पालन करना, ठीक है। तो ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, this deportation order contravene basic human rights. यह निर्वासन आदेश जो बेसिक या बुनियादी मानवाधिकार हैं उनका उल्लंघन करता है, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस अगला वर्ड है एसिलोन। इसका मतलब होता है उपाधि, स्तर या फिर लेवल को कहा जाता है एसिलोन। जो क्या है आपका स्टेटस है, लेवल है, रैंक है, पोजीशन है, ग्रेड है, जो उसे कहा जाता है एसिलोन। शायद हमने कल या परसों पढ़ा था एसिलोन, आज फिर से आ गया है। एक आर्टिकल है स्वच्छ सर्वेक्षण अवार्ड, ठीक है, जिसमें सिटीज़ को कौन सबसे स्वच्छ है उस हिसाब से रैंकिंग के हिसाब से उन्हें अवार्ड दिया जा रहा है। इस बार जो इंदौर है फिर से सेवेंथ टाइम टॉप पर रहा है, लेकिन इस बार उसने अपना जो टॉप का अवार्ड है वो शेयर किया है सूरत के साथ, ठीक है। तो ये है, ये होता है एसिलोन रैंकिंग है। अब इस पे top who occupied the higher echelons of the ranking, ठीक है, इस तरीके से यूज हुआ है। आ, तो ये क्या है, एक उपाधि है, स्तर है, लेवल है, ठीक है। टीयर हो गया, रंग हो गया, ये भी इसके सिनोनिम है। टीयर मतलब ये भी क्या होता है, जैसे tier one, tier two, tier three, ये भी ग्रेड होते हैं। रंग ये भी स्तर होता है, तो ये इसके सिनोनिम है। antonyms क्या है इसका? अनएम्प्लॉयमेंट, आपको कोई उपाधि नहीं दे रही है, आपका कोई एम्प्लॉयमेंट है, इसका ये एक सिनोनिम है, और अनएम्प्लॉयमेंट इसका antonyms है, ध्यान देना इस पर। लॉलीनेस, ये जो बिल्कुल निचला स्तर है, अनइम्पोर्टेंस है, जो वर्थलेस है, ये इसके antonyms है। एग्जाम्पल इसका, the days of the upper echelons are over. जो अपर एसलोन्स हैं, उच्च कास्ट के जो स्तर हैं, वो अब उनके जो दिन हैं वो जा चुके हैं, ठीक है, कुछ ऐसा दिखाया जा रहा है। आ, अगला वर्ड है इंट्रेंच। इसका मतलब होता है स्थापित करना या फिक्स करने को कहा जाता है इंट्रेंच। इमेज में दिख रहा होगा इन्होंने जो ये बंकर हैं ये पहले स्थापित किए जब युद्ध होता है। आ, शायद ये वर्ड भी कल या परसों आया था, मैंने आपको समझाया था इंट्रेंच या इम्बेड कुछ ऐसा आया था, ठीक है, आज इंट्रेंच आ गया। तो क्या है ये, क्या होता है फिक्स करना, जड़ना को पढ़ाया था शायद मैंने आपको, हाँ।
तो क्या होता है, ये इस तरीके से गड्ढा बनाया जाता है, फिर वहाँ पे क्या होता है, अपनी पोजीशन को फिक्स किया जाता है, ठीक है। अब बंदूकें रख दी उन्होंने, अब आगे चलेगी। तो ये होता है इंट्रेंच करना, प्लांट करना, इस्टेब्लिश करना, इंस्टॉल करना। जैसे जो इंदौर है वो उसने फिर से अपनी जो पोजीशन है उसको टॉप पर बनाए रखा, ठीक है, स्थापित करा हुआ है उसने, जड़ा हुआ है, इम्बेड किया हुआ है, फिक्स किया हुआ है, ठीक है। Ram in, dig in, hammer in, ये इसके सिनोनिम है। इम्बेड हो गया, इनग्रेन हो गया, ये भी इसके सिनोनिम है। इनका मतलब क्या होता है, इंस्टॉल करना, फासन करना, सिक्योर करना, ठीक है। या फिर एक और वर्ड था इंस्कॉन्स, ये भी इसका एक सिनोनिम है। इम्प्लांट करना, लॉन्च करना, इंस्टॉल करना, रूट करना, ठीक है, ये सारे इसके सिनोनिम है। antonyms क्या है इसके? antonyms इसका रिमूव करना, वीकन करना, अनसेटल करना, रूट आउट करना। रूट आउट मतलब उन्मूलन करना, ख़त्म करना, नष्ट करना या जड़ से मिटाना, ठीक है। एग्जाम्पल इसका, only freedom can entrench prosperity, केवल स्वतंत्रता ही समृद्धि को स्थापित कर सकती है, ठीक है। अ, अगला वर्ड है परपेचुअली, इसका मतलब होता है निरंतर या कॉन्स्टेंटली को कहा जाता है परपेचुअली, जो क्या है, अ, लगातार चल रहा है, जैसे टाइम है लगातार बीत रहा है, बिल्कुल भी रुक नहीं सकता किसी के लिए, ये क्या होता है परपेचुअली, निरंतर है, कॉन्स्टेंटली है, ठीक है। या फिर जैसे जो इंदौर है लगातार सात सालों से क्या है फर्स्ट पर आ रहा है, ठीक है। तो ये है ऑलवेज, इंड्योरिंगली, इंसेसेंटली, ये इसके सिनोनिम है। अ, इनका मतलब भी क्या होता है निरंतर। इंड्योरिंगली मतलब, अ, मजबूती से जो खड़ा है या फिर लगातार बना हुआ है, ये होता है। अ, और क्या होता है इटरनली होता है, ये भी इसका एक सिनोनिम है, तो ये भी ध्यान रख सकते हो। antonyms क्या है इसका, नेवर, वंस, इंटरमिटेंटली। इंटरमिटेंटली मतलब रुक रुक कर, जैसे कि कभी कभी बारिश कैसी होती है, रुक रुक कर होती है, तो रेन कैसी आ रही थी, इंटरमिटेंटली, ठीक है, इट वॉज रेनिंग इंटरमिटेंटली, ये जो है रुक रुक कर हो रही थी, तो ये है एग्जाम्पल इसका, a few cities are perpetually at the top, कुछ सिटीज़ जो है लगातार टॉप पर बने हुए हैं, ठीक है। अ, अभी जो सूरत हो गया, इंदौर हो गया, और कौन था, अ, भोपाल है, ठीक है। ये जो तीन सिटीज़ हैं, विशाखापट्टनम हो गया, ये पिछले कुछ सालों से लगातार टॉपर बने हुए हैं, ठीक है। जो टॉप थ्री हैं जैसे भोपाल हो गया, इंदौर हो गया और सूरत है, इनको कोई इनकी पोजीशन से हटा नहीं पा रहा है, ठीक है। तो ये अपना क्या है, इन्होंने निरंतर अपनी जो पोजीशन है, एसिलोन है, ये बनाया हुआ है, ठीक है ना। आ, तो ये है। तो गाइज़ अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरा जो टेलीग्राम चैनल है ठीक है। The Hindu article, the Hindu vocabulary, आप इसको सर्च कर सकते हो। कमेंट बॉक्स में मैं इसका लिंक भेज दूंगा। जो ये आर्टिकल है ये भी आपको मिल जाएगा, रात को 12 बजे ही अपलोड हो जाता है, ठीक है। इसकी वर्ड मीनिंग भी आपको मिल जाएगी, हिंदी में भी पूरा आर्टिकल आता है, ठीक है। तो आप वहाँ पे देखो, पढ़ो, रीड करो वहाँ से, आपको वहाँ से और वर्ड भी मिलेंगे, पहली बात। दूसरी बात ये आपको हिंदी में मिल जाएगा। तो अच्छे से प्रैक्टिस करो, रात को 12 बजे ही मैं उसको अपलोड कर देता हूँ। तो गाइज वहाँ पे फॉलो करो, कमेंट बॉक्स में देखो। तो अब बढ़ते हैं आगे। तो गाइज आज की पहली ईडियम है हैम फिस्टेड। इसका मतलब होता है इनकॉम्पिटेंट या फिर अनस्किलफुल को कहा जाता है हैम फिस्टेड। जो कैसा हो, जिसके अंदर किसी प्रकार की कोई क्षमता नहीं है, अयोग्य है, अक्षम्य है, ठीक है, या फिर जो अपूर्ण है, यह होता है हैम फिस्टेड। जैसे एग्जाम्पल है, they made several ham fisted attempts to spy on her. उसने बहुत सारे आ, कई अकुशल प्रयास किए उस पर नज़र रखने के लिए, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है ब्रेक द बैंक। इसका मतलब क्या होता है, एक्सपेंसिव। मतलब कोई ऐसी चीज़ है जिसके लिए आपको बैंक को तोड़ना पड़ रहा है, मतलब क्या है, वो बहुत एक्सपेंसिव है, ठीक है ना। जैसे एग्जाम्पल है, we can not afford this apartment, it would break the bank. हम जो है इस अपार्टमेंट को अफोर्ड नहीं कर सकते, ये क्या है, बहुत एक्सपेंसिव है, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है वीड आउट। इसका मतलब क्या होता है, रिमूव एन इंटीरियर और अनवांटेड कंपोनेंट। मतलब क्या है, एक जो बेकार चीज़ है, इन्फीरियर है, ठीक है, जिसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है या फिर जिसको आप चाहते नहीं हो, अनवांटेड कंपोनेंट को निकाल देने को कहा जाता है वीड आउट। जैसे एग्जांपल है, we must raise the level of research and weed out the poorest work. हमें जो है, जो हमारे रिसर्च का जो लेवल है उसको बढ़ाना चाहिए और जो बेकार वर्क है उसको रिमूव कर देना चाहिए या उसको फेंक देना चाहिए, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है। अगली ईडियम है वाइल अवे। इसका मतलब क्या होता है, spend time doing something pleasant and easy. मतलब वाइल अवे मतलब क्या होता है, अपना ये समय, अपना अच्छा समय कहीं पे बिताने को या अपना समय कहीं अच्छी जगह बिताने को कहा जाता है वाइल अवे। जैसे एग्जांपल है, they while away many afternoons on the beach. उन्होंने अपने कई अच्छे आफ्टरनून्स बीच पर बिताए, ठीक है। तो ये इसका एग्जाम्पल है। अब बढ़ते हैं आगे। तो गाइज अब देखते हैं हम Root word based vocabulary. तो हम क्या देख रहे थे, ए और एन। इसका मीनिंग क्या था, अगर किसी वर्ड के सामने ए और एन लगे तो मीनिंग क्या देता था वो, उस वर्ड का अपोजिट का, ठीक है। लेकिन अब क्या देखेंगे हम, ए और एन इंटेंसिफायर और ऑन का भी प्रयोग के रूप में भी यूज होता है। अगर किसी वर्ड के सामने लगे तो मीनिंग क्या देता है, उसको इंटेंसिफाई करेगा या तो या तो फिर उसका मीनिंग क्या होगा, ऑन होगा या फिर इनटू होगा। आगे देखेंगे हम इनटू भी, डाउन भी होता है।
वो हम आगे देखेंगे। अभी क्या देखेंगे हम, इंटेंसिफायर और ऑन का। अब जैसे वर्ड है असेम्ड, इसका मतलब क्या होता है, फीलिंग सेम, गिल्ट या फिर डिस्ग्रेस, शर्मिंदा, शर्मिंदगी महसूस होने को कहा जाता है असेम्ड। हाँ, यहाँ पे दे ध्यान देना, सेम मतलब क्या होता है, शर्मिंद, शर्म, और आगे ए लग गया, इसको इंटेंसिफाई कर दिया इसने, ठीक है। तो इंटेंसिफायर का काम कर रहा है यहाँ पे ए, तो मतलब शर्मिंदगी, जब आप अपने किसी कार्य पर आपको शर्मिंदगी हो, शर्म आनी चाहिए, ठीक है, वो होता है। एक वर्ड होता है एम्बेरेस और असेम्ड, इन दोनों में अंतर है। क्या अंतर है आपको अगर पता नहीं है तो बता दूं। एम्बेरेस क्या होता है, सपोज आप कहीं पे खड़े हो और आपसे कुछ ऐसी चीज़ हो जाए जो गलती से होती है, ठीक है, अब फिर आप क्या है, बड़ी बड़ी एम्बेरस फील करते हो, अरे ये क्या कर दिया मैंने, ठीक है, ये क्या हो गया। और असेम्ड क्या होता है, आपने कुछ ऐसा कृत्य कर दिया, ठीक है, जिस बात के लिए आपको शर्म आनी चाहिए, दुनिया लोग भी आपको बोलेंगे तुम्हें शर्म आनी चाहिए, you should ashamed of yourself, अपने आपको, अपने आप पर आपको शर्म आनी चाहिए। मतलब क्या है, ये जानबूझकर आपने ये गलती करी है, ये होता है असेम्ड। तो ये क्या है, ज़्यादा नेगेटिव है, ठीक है ना, हाईली नेगेटिव है। तो ये है। अगला वर्ड है अटॉप, इसका मतलब क्या होता है, ऑन द टॉप ऑफ, शीर्ष पर। यहाँ पे एक इस चीज़ का यूज कर, काम कर रहा है ऑन का, ठीक है ना, टॉप मतलब शीर्ष, आगे ए लग गया तो शीर्ष पर, ठीक है, अटॉप, ये है। अगला वर्ड है अशोर, इसका मतलब क्या होता है, ऑन द शोर, किनारे पर। शोर मतलब क्या होता है, कोस्ट या फिर बीच है, किनारा है किसी चीज़ का, आगे ए लग गया तो किनारे पर, ठीक है। वैसे अगला वर्ड है अराई, इसका मतलब क्या होता है, क्रुक्ड, टर्न और ट्विस्टेड टू वन साइडेड। मतलब अगर कोई चीज़ क्या है, अस्त व्यस्त है, उल्टा पुल्टा है, टेढ़ा मेढ़ा है, गड़बड़ हो रखा है या गलत है जो, ठीक है, असमान रूप से है, वो होता है अराई। यहाँ पे ध्यान देना डब्ल्यू आर वाई, यहाँ पे यह लगा है, राय मतलब क्या होता है, ट्विस्ट, मतलब जो मुड़ा हुआ है या थोड़ा सा जिसमें अस्त व्यस्तता है, आगे ए लग गया, इसने इसको इंटेंसिफाई कर दिया, तो जो है, जो बिल्कुल ही वन साइडेड मुड़ा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा है, ठीक है, गड़बड़ हो रखी जिसमें अस्त व्यस्त हो रखा है, ये ज़्यादा इंटेंसिफाई कर रहा है किसको, राई को, तो ये होता है। हाँ, अगला वर्ड है अमिस, इसका मतलब क्या होता है, रॉन्ग, नॉट सुइटेबल या फिर नॉट एज एक्सपेक्टेड, आपने जैसी एक्सपेक्ट नहीं किया था वैसा ना हो, अनुचित है जो, ठीक है, फॉल्टी है, फ्लॉड है, फ्लॉड मतलब जो गलत है, आ, या फिर त्रुटि को कहा जाता है फ्लॉड, तो ये होता है अमिस। यहाँ पे मिशन एक रूट वर्ड है, इसका मतलब क्या होता है, फेल टू इट, मतलब जो अपना काम को सफल ना कर सको या फेल हो जाए, मिस कर जाए जो, वो होता है मिशन। आगे ए लग गया, इसको इंटेंसिफाई कर दिया और ज़्यादा, तो मतलब क्या है, जो अनुचित है, फॉल्टी है, त्रुटि है, बहुत बड़ी त्रुटि है, ठीक है, फ्रॉड है, तो ये होता है अमिस। तो ये होंगे आज के रूट वर्ड। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। If you like the video please like, subscribe and share the video.